क्या आप भी बक्री पालन का वेवसाई करते हैं बक्रे रखते हैं बड़े बड़े वेवसाई करते हैं और बक्रों से आंधनी कमाना चाते हैं ज्यादा मात्रा में पेशे कमाना चाते हैं बक्रों को मोटा तगड़ा तेजी से वजन बढ़ाना चाते हैं बक्रों की तेजी से भूप बढ़ाना चाते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखे इसकी परके बिल्कूल भी ना देखे यदि आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं तो आज से आप यदि पक्सू पालं का वेवसाई करते हैं जिसमें ज्यादा तर पक्सू पालं में सबसे ज्यादा वजन बढ़ा लेंगे तो क्या है वह भंडा बने रहे आप इस वीडियो में अल्थ तक आप ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें देखिए हम आपको आज बहुत अच्छी जानकारी देने वाले हैं यह वीडिय है कि बक्रे तो रखते हैं पर उनका वजन कम बढ़ता है मोटे नहीं होते हैं तकड़े नहीं होते हैं कई सारी समयश्या उनको देखने को मिलती है तब जाके पसू मालिक बंद कर देते हैं बहुत सारे बड़े-बड़े बक्री पालन के वेवसाय करते हैं बहुत ज्यादा क्यों नहीं बढ़ पाती हैं यह एक महीने में दो महीने में मोटा तकड़ा करके वजन बढ़ा कर केसे बेचना यह भी कला बकरी पालन में होना बहुत ही जरूरी यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो आपकी आमदनी कई गुना बढ़ जाएगी साथ यो बकरी पालन में सबसे ज़्यादा आमदनी होती है पसु वेवसाई जो भी करते हैं उसमें सबसे ज़्यादा आमदनी देने वाला को वेव से चार से पांच मईने में दस से पंद्रह हजार बीस हजार में केसे बेज देंगे तरीका भी हम आपको बताएंगे साथियों जब आपका में पत्ति खाने लगे चारा दाना खाने लगे उस समय आपको इस दवा का परियोग करना है साथियों यदि आप इस दवा को उस जब हम समय बता रहे हैं उसी समय यदि परियोग करते सिख गए तो आज से भी आप बकरी पालन से जुड़ी जितनी भी परकार की शमयशे आती हैं उसको पूरी तरीके से सोल कर लेंगे हाज हम आपको इससा जबरजस्त तरीका बताएंगे यदि आप इसका परियोग कर लेते हैं तो 100% आप 5 मैने के बकरे में 20,000, 25,000, 30,000 तक कमाएंगे और इससा तरीका आपको कोई भी नहीं बताएगा क्योंकि बकरी पालन में सबसे ज़्यादा आंधनी होती है पसु माली कई सारे बकरे रखते हैं मार्केट में कई परकार की दवाईया रखते हैं उसको चारा खिलाते हैं दाना खिलाते हैं पसु कम खाता है या बिलकुल उसका वज़य नहीं बढ़बाता है दुबला पतला होता जाता है। यहार कई समस्चा है हमें देखने को मिलती है। साथ यह आपको जादा डवाय कुलाने की जरफ नहीं है। जादा मेेंगी दवाय क्यलाने की जरफ नहीं है! आप यदि पसूरों के सिर्फ भूοग बढ़ा देंगे, बक्रों की भूख बड़ा देंगे तो बक्रों का वजन आप जो खुरा कर रहे हैं खुरा को आप गरपई करना है जैसे कि आप पती खिला रहे हैं उसको समय समय से दाना खिला रहे हैं दाना सभी बरकार का खिलाना है सातियों इन छोट-छोटी बातों का आप जहां रखेंग यदि आप बक्रे रख रहे हैं तो आप आमदनी कमा पाएंगे वरना बक्रे तो कई सारे रखते हैं कई सारे बड़ बड़े व्योसाई करते हैं बड़े बड़े बक्री पालंगे लिए गोदाम बना लेते हैं कई सारे पैसे लगा देते हैं उनके पास फिर भी उनके बक्रों पर वापस कम हो जाता है, उस तरीके से आपको वजन बड़ाना ऐसे अम हर तीन मिने में हमें गोली देना एए इस की एगोली नामचे टेबलेट आती है जिसका फर्मूला होता है फेंडन डगल यह सिर्फ बक्रों के लिए चोटे बक्रों के लिए तो आपको इनमें इस टेबलेट का यूज करना है यह हर तीन माइने में देते रहना है साथ यह इसके बाद एक साहिरापाति है साइप्रोहेप्टाडीन फर्मूले की सुबह पिला देंगे उसी समय से पस्वों की इतनी भुख रहेगी कि आप जितना चारा दाना खिलाए पस्वों तेजी से खाएगा एक दिन में पांच किलो खिलाया पस्वों वजन पांच किलो बढ़ जाएगा साथ यह जवर्जस्त तरीका है पेट्टी कलिए तो साइप प्रों हेट्टाइडि नायम से साहिराप आती है इसका प्रिवाप को सुबह साम सुबह साम जब तक आप भूख बढ़ाना चाहे तब तक दे सकते हैं पस्वों में इतनी तेजी से भूख लगेगी कि पस्वों भूख के कारण परेशान हो जाएगा आप जितना चारा दान है तो आप भी अपने वप्रों का तेजी से वजन बढ़ा सकते हैं सातियों इसके कोई साइड एपेक्ट देखने को नहीं मिलेगा आप कितने भी दिनों तक पिला सकते हैं और जबढ़ जलत भूख खुलने के लिए फर्मुला है तो सातियों एक बार इसका प्रियोग पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जदा से जदा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जब करें मिलता है किसी और वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंद्य मात्रूं